हेलो दोस्तों, RK Mix Entertainment पर आपका स्वागत है। दोस्तों, ईद उल फितर मुसलमान रमज़ान उल मुबारक के एक महीने के बाद एक मजहबी खुशी का त्यौहार मनाते हैं, जिसे ईद उल फितर कहा जाता है। ये यकम शव्वाल अल मुकर्रम को मनाया जाता है। ईद उल फितर इस्लामी कैलेंडर के दसवें महीने शव्वाल के पहले दिन मनाया जाता है। इस्लामी कैलेंडर के सभी महीनों की तरह यह भी नए चांद के दिखने पर शुरू होता है। मुसलमानों का त्यौहार ईद मूल रूप से भाईचारे को बढ़ावा देने वाला त्यौहार है। इस त्यौहार को सभी आपस में मिल के मनाते हैं और खुदा से सुख, शांति और बरकत के लिए दुआएं मांगते हैं। पूरे विश्व में ईद की खुशी पूरे हर्षोल्लास के साथ मनाई जाती है। दोस्तों, मुसलमानों का त्यौहार ईद रमज़ान का चांद डूबने और ईद का चांद नज़र आने पर उसके अगले दिन चांद की पहली तारीख को मनाया जाता है। इस्लाम में दो ईदों में से यह एक है, दूसरी ईद उल जुहा है या उसे बकरा ईद कहा जाता है। पहली ईद उल फितर पैगंबर मोहम्मद ने सन 624 ईस्वी में जंग ए बदर के बाद मनाई थी। ईद उल फितर के अवसर पर पूरे अल्लाह अल, पूरे महीने अल्लाह के मोमिन बंदे अल्लाह की इबादत करते हैं, रोज़ा रखते हैं और कुरान करीम कुरान की तिलावत करके अपनी आत्मा को शुद्ध करते हैं, जिसका अज्र या मजदूरी मिलने का दिन ही ईद का दिन कहलाता है, जिसे उत्सव के रूप में पूरी दुनिया के मुसलमान बड़े हर्षोल्लास से मनाते हैं। ईद उल फितर का सबसे अहम मकसद एक और है, इसमें गरीबों को फितरा देना वाजिब है, जिससे वो लोग जो गरीब हैं, मजबूर हैं, अपनी ईद मना सके, नए कपड़े पहन सके और समाज में एक दूसरे के साथ खुशियाँ बांट सकें। फितरा वाजिब है उनके ऊपर जो बावन पॉइंट पचास तोला चांदी या सात पॉइंट पचास तोला सोने के मालिक हों, अपने और अपनी नाबालिग औलाद का सदक़े फ़ित्र अदा करें, जो कि ईद उल फितर की नमाज से पहले करना होता है। ईद भाईचारे व आपसी मेल का त्यौहार है। ईद के दिन लोग एक दूसरे के दिल में प्यार बढ़ाने और नफ़रत को मिटाने के लिए एक दूसरे के गले मिलते हैं। उपवास की समाप्ति के खुशी के अलावा इस ईद में मुसलमान अल्लाह का शुक्रिया अदा इसलिए भी करते हैं कि अल्लाह ने उन्हें महीने भर के उपवास रखने की शक्ति दी। हालांकि उपवास से कभी भी मोक्ष संभव नहीं, क्योंकि इसका वर्णन पवित्र धर्म ग्रंथों में नहीं है। पवित्र कुरान शरीफ भी बखबर संत से इबादत का सही तरीका लेकर पूर्ण मोक्ष प्राप्त करने के लिए सर्वशक्तिमान अल्लाह की पूजा करने का निर्देश देता है। ईद के दौरान बढ़िया खाने के अतिरिक्त नए कपड़े भी पहने जाते हैं और परिवार और दोस्तों के बीच तोहफों का आदान प्रदान होता है। सेवैयाँ इस त्यौहार का सबसे महत्वपूर्ण खाद्य पदार्थ है, जिसे सभी बड़े चाव से खाते हैं। ईद के दिन मस्जिदों में सुबह की प्रार्थना से पहले हर मुसलमान का फ़र्ज़ होता है कि वो दान या भिक्षा दे। इस दान को ज़कात उल फितर कहते हैं। यह दान दो किलोग्राम कोई भी प्रतिदिन खाने की चीज़ का हो सकता है। मिसाल के तौर पर आटा या फिर उन दो किलोग्रामों का मूल्य भी। से पहले यह ज़कात गरीबों में बांटा जाता है। उपवास की समाप्ति के खुशी के अलावा इस ईद में मुसलमान अल्लाह का शुक्रिया अदा इसलिए भी करते हैं कि अल्लाह ने उन्हें पूरे महीने की उपवास रखने की शक्ति दी। ईद के दौरान बढ़िया खाना खाने के अतिरिक्त नए कपड़े भी पहने जाते हैं और परिवार और दोस्तों के बीच तोहफों का आदान प्रदान होता है। सेवैयाँ इस त्यौहार की सबसे ज़रूरी खाद्य पदार्थ है, जिसे सभी बड़े चाव से खाते हैं। ईद के दिन मस्जिदों में सुबह की प्रार्थना से पहले मुसलमान का फ़र्ज़ है कि वो दान या भिक्षा दे। इस दान को या ज़कात फिल इस दान को ज़कात उल फित्र कहते हैं। ईद का पर्व खुशियों का त्यौहार है। वैसे तो यह मुख्य रूप से इस्लाम धर्म का त्यौहार है, परंतु आज इस त्यौहार को लगभग सभी धर्मों के लोग मिलजुल कर मनाते हैं। दरअसल इस पर्व से पहले शुरू होने वाले रमज़ान के पाक महीने में इस्लाम मज़हब को मनाने वाले लोग पूरे एक माह रोज़ा मतलब व्रत रखते हैं। रमज़ान महीने में मुसलमानों को रोज़ा रखना अनिवार्य है, क्योंकि उनका ऐसा मानना है कि इसे अल्लाह प्रसन्न होते हैं। यह पर्व त्याग और अपने मज़हब के प्रति समर्पण को दर्शाता है। यह बताता है कि एक इंसान को अपनी इंसानियत के लिए इच्छाओं को त्याग करना चाहिए, जिससे कि एक बेहतर समाज का निर्माण हो सके। ईद उल फितर का निर्धारण एक दिन पहले चाँद देखकर होता है। चाँद दिखने के बाद उससे अगले दिन ईद मनाई जाती है। सऊदी अरब में चाँद एक दिन पहले और भारत में चाँद एक दिन बाद दिखने के कारण दो दिनों तक ईद का पर्व मनाया जाता है। ईद एक महत्वपूर्ण त्यौहार है, इसलिए इस दिन छुट्टी होती है। ईद के दिन सुबह से ही इसकी तैयारियाँ शुरू हो जाती हैं। लोग इस दिन तरह तरह के व्यंजन पकवान बनाते हैं तथा नए वस्त्र पहनते हैं।
तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में मैंने आपको ईद उल फितर से जुड़ी सारी छोटी बड़ी जानकारी अच्छे से दे दी होगी। दोस्तों, जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, मैक्सिमम से मैक्सिमम हर जगह इसे शेयर करें। और दोस्तों, आप इस पर्व या ईद उल फितर के बारे में जो कुछ भी कहना चाहते हैं आप हमें कमेंट सेशन में लिख के ज़रूर बताएं दोस्तों। और इसी के साथ यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, ऐसी ही वीडियोस फेसबुक पर देखने के लिए मेरे Facebook page RK Mix Entertainment को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।